हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज ghanmul nikalna सीखेंगे कि ghanmul किस प्रकार से निकाला जाता है। तो फ्रेंड्स, आपको इसमें ghanmul nikalne का जो तरीका है बहुत सिंपल तरीका से समझाया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये पहला क्वेश्चन लिया गया है कि 27 का आपको ghanmul nikalna है, ठीक है। फिर 64 का ghanmul nikalna है, इसी प्रकार 125 का भी ghanmul nikalna है और 625 का भी ghanmul nikalna है। तो फ्रेंड्स देखिए, ghanmul का आप कैसे देख के पहचान करेंगे कि ghanmul nikalna है कि या vargmul nikalna है। तो फ्रेंड्स, कहीं भी आपको इस प्रकार से मिल जाए प्रतीक, ठीक है, इस प्रकार से सिंबल मिलता है तो इसका मतलब होता है कि vargmul nikalna होता है, ठीक है। और कहीं पे आपको इस प्रकार मिल जाए कि यहाँ पे 3 लिखा हो, इस तरह कड़ी बना के यहाँ पे 3 लिखा हो, तो इसका मतलब होता है कि आपको ghanmul nikalna है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 3 है, 3 है, 3, इसका मतलब ghanmul nikalna है। तो फ्रेंड्स 27 के ghanmul किस प्रकार निकालेंगे, तो देखिए ghanmul nikalne का होता है कि इसका पहले क्या करेंगे, गुणनखंड कर लेंगे। 27 का चलिए गुणनखंड कीजिए आप, 27 का करेंगे, देखिए गुणनखंड कीजिए, कितना से होगा ये 3 से कटेगा, तितली तीन नमा सत्ताईस, फिर 3 से तीन तितली के 9, फिर 3 से 3 के ये 3, यानी कि इसका जब 27 का गुणनखंड किया तो कितना है, 3 गुणे 3 गुणे 3। इसको किस प्रकार से लिखेंगे, देखिए यहाँ पे 27 है तो 27 इस प्रकार बना लीजिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो आया है इस प्रकार बनाइए 3 और 3 गुणे 3 गुणे 3 लिख लीजिए, यानी कि 3 गुणे 3 गुणे 3, देखिए तितली के नौ नौ तीन सत्ताईस। देखिए ghanmul nikalne का तरीका यही होता है कि यहाँ पे 3 है तो यहाँ पे 3 3 का जोड़ा बनाएंगे, ये 3 का जोड़ा बन गया तो इसको बाहर निकालेंगे, कितना बाहर निकल जाएगा आपका, यहाँ पे आपका 3 निकलेगा। तो फ्रेंड्स यही आपका क्या होगा 3, ये कड़ी 27 का ये आपका क्या हो जाएगा, ghanmul होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। इसी प्रकार 64 का ghanmul निकालते हैं फ्रेंड्स। देखिए 64 के क्या करेंगे, पहले आप इसी प्रकार गुणनखंड करेंगे। चलिए 64 का आप गुणनखंड कीजिए, देखिए किस प्रकार गुणनखंड किया जाता है। इसमें पहले सबसे छोटी संख्या 2 से कटाइए, 2 का भाग दीजिए 64 में कितना बार में कटेगा, ये आपका 32 बार में कटेगा। फिर 2 से भाग देंगे कितना बार में कटेगा, 16 बार में। फिर 2 से भाग दीजिए कितना बार में कटेगा, दो आठ सोलह। फिर 2 से कटेगा दो चौको आठ, ठीक है। फिर 2 का भाग दीजिए दो दूना के चार, फिर दो एक ये दो हो जाएगा, ठीक है। ये आपका इतना आएगा। अब इसको लिखेंगे कैसे फ्रेंड्स, चलिए इसी प्रकार जिस प्रकार कड़ी 27 को लिखे हैं इस प्रकार इसी तरह इसको भी लिखिए। चलिए कैसे लिखेंगे, चलिए यहाँ पे लिख के बता देते हैं आपको कितना है। यहाँ पे 64 है ना, ठीक है। इसी प्रकार कड़ी बना लीजिए। अब देखिए कितना, 1 2 3 4 5 6 बार 2 है, तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे कितना बार करेंगे, छः बार है तो छः बार लिख लीजिए, छः बार लिख लिए। अब लिखने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, इसका तीन तीन का पेड़ बनाइए। देखिए एक दो तीन, ये तीन को पेड़ बन गया, एक दो तीन, ये तीन का कितना पेड़ बना है, दो पेड़। देखिए एक पेड़ ये बन रहा है, एक पेड़ ये, तो इसमें से एक दो ये निकलेगा और इसमें से एक दो ये निकलेगा। देखिए यहाँ पे ghanmul निकालना था, अब आपस में गुणा कर दिए, दो दूना के चार, ये जो चार आ रहा है फ्रेंड्स यही कर ये चौंसठ का क्या है, ghanmul है, तो यही इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। देखिए 125 का भी ghanmul निकालना किस प्रकार निकालेंगे, उसी प्रकार निकाल। देखिए 125 का क्या करेंगे, पहले आप इसका गुणनखंड कीजिए 125 का, ठीक है। जब भी इकाई के स्थान पे आपका जीरो या पाँच आता है तो वो संख्या हमेशा पाँच से कटती है। तो 125 से पाँच का भाग दीजिए, देखिए पाँच दूना के दस, पचास पच्चीस, देखिए पचास पच्चीस और पाँच के ये पाँच। अब इसको लिखेंगे कैसे, ये देखिए यहाँ पे लिखिए 125, यहाँ पे तीन है तो तीन लिखिए। अब इसको कैसे लिखेंगे, पाँच कितने बार है, तीन बार है, तो पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, यहाँ पे तीन लिख लीजिए। अब इसका पेड़ बना लीजिए। देखिए क्या को पेड़ बन रहा है, ये आपका एक ही पेड़ बन रहा है, तो इसलिए यहाँ से कितना निकलेगा, सिर्फ पाँच निकलेगा, और यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर होगा। यानी 125 का ghanmul कितना होगा, पाँच होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। इसी प्रकार 625 का ghanmul निकालना है तो क्या करें फ्रेंड्स, इसका भी 625 का आप पहले गुणनखंड करेंगे। कैसे करेंगे, देखिए अभी आपको फ्रेंड्स बताएंगे जब भी इकाई के स्थान पर क्या हो, जीरो आ जाए या पाँच आ जाए, वो संख्या हमेशा पाँच से कटती है। तो ये क्या होगा, पाँच से हमेशा कटेगी, यानी पाँच के पाँच, पाँच दूना दस, पचास पच्चीस, यानी छः सौ पच्चीस में पाँच का भाग देंगे तो एक सौ पच्चीस आएगा। फिर पाँच से कटाई, पाँच दूना दस, पचास पच्चीस, फिर पाँच से कटाई, देखिए पचास कितना होगा, पचास पच्चीस होगा और पाँच के ये पाँच होगा। चलिए इसको लिखते हैं। अब इस प्रकार कैसे लिखेंगे, देखिए छः सौ पच्चीस, यहाँ ghanmul का चिन्ह दीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स आ कितना रहा है, यानी कि आपका आ रहा है पाँच कितने बार, चार बार है, यानी कि इसको कैसे लिखेंगे, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच। तो इसका ghanmul निकालना है फ्रेंड्स, यहाँ चार बार है ना, तो चार बार बनाइए। अब इसका क्या ghanmul निकालना तो कितना बनाएंगे, तीन तीन का पेड़ बना, देखिए एक पेड़ बन रहा है, इसका पेड़ नहीं बन रहा तो क्या करें, जिसका पेड़ बनता है उसको बाहर निकाल लीजिए। जब इसको पाँच को बाहर निकालेंगे तो आपका बचेगा अंदर कितना, यहाँ पे तीन है तो तीन दीजिए, पाँच एक बच रहा है, देखिए ये आपका बच रहा है तो इसको यहाँ पे निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स जो कड़ में छः सौ पच्चीस है, इसका जो आपका ghanmul कितना होगा, पाँच कड़ी में पाँच, ये आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर होगा। तो इसका ghanmul कितना होगा फ्रेंड्स, ये होगा। तो इस क्वेश्चन को थोड़ा आप ध्यान से देखिएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से ghanmul किसी संख्या का गुणनखंड करके निकाला जाता है। बस ध्यान क्या देना होता है, ghanmul निकालना होता है तो गुणनखंड करके इसमें तीन तीन का पेड़ बनाते हैं, जिसका तीन का पेड़ बन जाता है उसमें बाहर निकाल लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स इस प्रकार से ghanmul निकाला जाता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।